नमस्कार। REASONING अर्थात MENTAL ABILITY अर्थात बौद्धिक योग्यता, इस सीरीज की यह पार्ट फाइव वीडियो है। इसमें जो प्रश्न हमने लिया है वो है मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति 2024 से, अर्थात cmms 2024। तो इस पार्ट में आ, मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति 2024 के पहले 10 प्रश्नों को मैं आ, हल करने जा रहा हूं। और ये क्वेश्चन नंबर वन से फाइव तक है। इसमें ऑड चुनना है, अर्थात उस शब्द को चुने जो दूसरे से भिन्न है। ये ऑड आउट वाले प्रश्न है, बेमेल वाले। यहाँ चार ऑप्शन दिया हुआ है ये, ये पूरे एक से पांच प्रश्न में। इसमें से तीन किसी न किसी कारण से एक जैसे हैं, एक उनमें से एक ऐसा है जो इन तीनों से अलग होता है। तो जो अलग है, जो तीनों से भिन्न है, उसे चुनना है। तो प्रश्न संख्या एक देखिए, इसमें जो ऑप्शन दिया हुआ है खरगोश, भेड़, बिल्ली, भैंस, इन चारों में कोई तीन आ, किसी न किसी कारण से एक जैसे हैं। तो गौर कीजिए, क्या हम आ, कारण ढूंढ सकते हैं, इसमें क्या नियम है। तो यहां देखिए, खरगोश, भेड़, भैंस ये सभी घास खाते हैं, लेकिन बिल्ली घास नहीं खाती है, है ना, और बिल्ली मांसाहारी भी है। तो हमारा ऑप्शन ये बिल्ली है। मांसाहारी कहो तो ये मांस भी खाती है। चलिए प्रश्न संख्या दो, ये बड़ा आसान है। रुमाल, टाई, टोपी, गाड़ी। तो यहाँ निश्चित रूप से रुमाल, टोपी और टाई ये तीनों पहनने वाले चीज है जो मनुष्य पहनता है, लेकिन गाड़ी बिल्कुल अलग है। तो ये हमारा आंसर इसमें आ, गाड़ी होगा। प्रश्न संख्या तीन देखिए, बहन, माँ, भाई और चौथा ऑप्शन है चाची, बुआ, मौसी। तो यहां आप मेल फीमेल में बांट दें तो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। बहन, माँ, चाची, बुआ, मौसी ये सभी फीमेल है, एक भाई है जो मेल है, तो यही हमारा ऑड हो गया, यानी बेमेल हो गया।
प्रश्न संख्या चार देखिए, पंचभुज, वर्ग, त्रिभुज, वृत्त। तो यहाँ पर पंचभुज, वर्ग, त्रिभुज, इन सभी में भुजाएँ होती हैं और शीर्ष होता है, जबकि वृत्त में न भुजा होता है और न शीर्ष होता है। तो यही हमारा आंसर है। अब प्रश्न संख्या पाँच देखिए, ये है पीयूष ग्रंथि, अपटू ग्रंथि है ये। अपटू कहें तो इंग्लिश में से क्या कहेंगे, ये थायराइड ग्रंथि है, है ना। ये अधिवृक्क यानी एड्रिनल और ये लार ग्रंथि। तो इसमें कौन सा हमारा ऑड है? तो पीयूष ग्रंथि यानी पिट्यूटरी, ये थायराइड और ये एड्रिनल, ये सभी एंडोक्राइन ग्लैंड्स हैं, अर्थात इससे जो स्राव निकलता है वो सीधे ब्लड में चला जाता है, जबकि लार ग्रंथि एक्सोक्राइन है, ये सीधे ब्लड में नहीं जाता है। तो यही लार ग्रंथि हमारा ऑड हुआ यानी बेमेल है। प्रश्न संख्या 6 से 10 में दूसरी जोड़ी के लिए उस शब्द को चुने जो पहली जोड़ी जैसे जोड़ी को पूर्ण करे। यहाँ क्या है ना कि इसमें पहला दो जोड़ा है और इन दोनों में जो संबंध है वही दूसरे दो, दूसरा वाला जो जोड़ा है उसमें होना चाहिए। आ, तो प्रश्न संख्या छह देखिए, आकाश पक्षी तो समुद्र क्या? तो आकाश में पक्षी होते हैं तो समुद्र में क्या होता है? मछली होती है। प्रश्न संख्या सात देखिए, उंगली नाखून, आँख तो क्या? उंगली के आ, बिल्कुल आ, लास्ट में नाखून होता है, है ना, उंगली से नाखून निकलता है। तो आँख में जो पलक होती है तो पलक के आगे जो बाल निकला निकलता है वो बरौनी कहलाता है, यानी आईलैश, इसका इंग्लिश है आईलैश। और ये भौहें जो है वो तो आँख के ऊपर होता है, है ना, ये भौहें आँख के ऊपर होता है। तो यहाँ पर देखिए फिर से ये संबंध को देखिए, उंगली के बाद में यानी बिल्कुल लास्ट में नाखून निकलता है, तो आँख का जो पलक होता है उसके बाद ये बरौनी यानी आईलैश होता है, ठीक है। अब प्रश्न संख्या आठ देखिए, आ, जेवर सोना, अर्थात सोना से जेवर बनाया जाता है। तो सुई किस चीज से बनाया जाता है? इस्पात से बनाया जाता है। प्रश्न संख्या नाइन, सोमवार शनिवार, तो बृहस्पति का जोड़ा किससे होगा? तो यहाँ पर गौर कीजिए, सोमवार के बाद और शनिवार के बीच कौन-कौन दिन होते हैं, कितने दिन होते हैं, जरा जोड़िए। सोमवार के बाद होगा आ, मंगल, बुध, बृहस्पति और शुक्र। मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र, तब शनिवार आएगा। यानी सोमवार और शनिवार के बीच चार दिन है। तो बृहस्पति के बाद चार दिन गुनिए, गिनिए, तो बृहस्पतिवार के बाद शुक्रवार होगा, शुक्र के बाद शनि, शनि के बाद रविवार, और रविवार के बाद सोमवार, है ना। चार दिन हो गया। तो इसके बाद क्या आएगा? मंगलवार आएगा। ये क्लियर है। अब प्रश्न संख्या दस देखिए, कार्डियोलॉजी हृदय, कार्डियोलॉजी का संबंध किससे है? हृदय से है। तो जूलॉजी, तो जूलॉजी का संबंध किससे है? प्राणियों से है। तो ये थे हमारे मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति 2024 के पहले 10 प्रश्न। अब इसके बाद वाले जो पार्ट होंगे उसमें अगले 10 प्रश्नों को मैं हल करूंगा। धन्यवाद।